आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे आज के इस पारिक्रमी जो की हमारे शने पीच मंदेर नई देली से आप सभी में ज्यान के दिधी हूँ आप सभी अपने जीवन में और उम्मती तरक्य कर सके और दुख से मुक्ति पास के इसके लिए ये कारिक्रम प्रसारित की जाता है आज हम जो चर्चा करने वाले हैं बहुत विशीश है गनेश चतुर्थी का पावन उत्सव आ रहा है और इस उत्सव में भगवान श्री गनेश को प्रसंद करने के लिए आप अपनी राशी के अनुसात कौन सा पूल भगवान श्री गनेश को चड़ाएं ताकि भगवान श्री गनेश आप पर प्रसंद हो और आपको अपना आश्रात वेदान करें आपकी सभी मनों कामनाएं पूल इसके लिए आज हम चर्चा करें जिन नोगों ने अब तक हमारे ये चैनल गुरु रचनीश शी जी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अवश्य ही इसे सब्सक्राइब करें नीचे जो सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसके प्लिक करके अत्वा हमारे जो चैनल का पेज है गुरु रजनीश शीजी जो चैनल है उसके पेज पर जाकरके आप सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल का आइकॉन भी दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आपको आता रहें आज हम बात करेंगे मीन राशी वाले गनेश चतुर्थी के उत्सव हुए ऐसा क्या करें भगवान श्री गनेश को ऐसा कौन सा पुष्प समर्पित करें ताकि उनके जीवन में उम्नति होने लगे तरक्के होने लगे और रुके हुए काम बनने लगे आज आपको विशेश पुष्प जो भगवान श्री गनेश को बहुत प्रिये है आप यदि इस पुष्प को भगवान श्री गनेश को समर्पित करेंगे तो वो अवश्ची ही खुश होके आपकी सही मनों काम नाइप गोल करेंगे इस उपाय के लिए अगर मीन राशी वाले गनेश चतुर्थी में पढ़ने वाले ब्रस्पतिवार को हर ब्रस्पतिवार को भगवान श्री गनेश को मोदक के साथ मेरी गोल या गेंदी की पुष्प अथ्वा पुष्प माला भेट करें उन्हें समर्पित करें तो अवश् भगवान श्री गनेश आपके प्रसन होंगे और आपके जीवन में सुक्ष, शांती और सौधा के ले करके आएंगे उन्नती होगी तरक्की होगी आगे बढ़ेंगी जीवन के जितने भी रुपिकारे हैं सभी यदि मीन राशी वाले अपने घर में भगवान श्री गनेश क इस गनेश चतुर्थी वेकर के आना चाहते हैं तो आपको हल्दी के अत्वाप पीले रंग के भगवान श्री गनेश को अपने घर में स्थापित करें तो यह आपके लिए अत्यंत शुख होगा और आपको दोहत सारी शुख पल्पताब करेंगा में राशी के स्वाहित ब्रस्पती है गुरु है तो इसलिए ब्रस्पती वार को गुरु वार को ही आपके उपाए करें जिस दिर आप भगवान श्री गनेश को भुव लगाने के बाद विशेश रूप से उनका जो वाहन है मुशब चुहा उसको भी आपने एक मुदक के गबिल हो वहाँ पर उस मुदक को रख करके छोड़ाएं ऐसा करने से हगवान श्री गनेश के इस गनेश चतुर्थी के पावन असर पर वो आपको अवश्य ही प्रसन हो के बनान करें इसके साथ ही मैं आप सभी को बताना चाहती हूं अगर आपको कोई भी परिशानी प्रेम में शादी में कोई अडचन आ रही हो अथ्वा आपके जीवन में और भी किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो नीचे स्क्रीन पर हमारे नंबर आ रहे हैं उन नंबर पर आप मुझ से अथ्वा हमारी बुरु जी गुरुरु रचनी शिश्य जी से संपर्थ कर सकते हैं और अपनी जनम कुण्ली हमें दिखा सकते हैं हम आपकी जनम कुण्ली देख करके अवश्य ही आपकी जो के परिशानी आ रहे है उसे दूर करने का प्रयास करेंगे आपको ऐसे उपाय बताएंगे जिसे करने से आपके जीवन में एक अच्चोप परिवर्थन आएगा मुझसे या दुरुजी से संपर्थ करने के लिए निचे स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं हमारी वेबसाइट आ रहे हैं आप उसमें से या हमारी जो इमेल आ रहे हैं उस पे आप हमसे संपर्थ कर सकते हैं कुणली दिखाने के लिए एक छोटी सी पीस हमारे हलगती है, जो की हमारी शरी मंदिर द्वारा जो समाच के कन्यान के लिए विशेशकारे होते हैं, जैसे की हम हर शनिवार को भगवाण शुषनी देव का प्रसाद वित्रन करते हैं, गरीबों के बीच में अनका दान करते है अथवा जो हम लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एजुकेशन देते हैं, उन्हें सभी के कारों में सहय आपकती है, तो आप अवश्य ही अगर आपको आपके परिवार में, आपके मित्रों में किसी को भी कोई समस्या है, तो आप हमसे संपर्ट स्थापित कर सकते हैं, साथ आप उन्हें से ज्यादा वीडियोज इस यूट्यूब पर अवेलिबल हैं, आप उन्हें वीडियोज को भी देखें, आपके ज्यान में अवश्य ही तो और आपके जीवन में और अधिक उन्यती आएगा, सुक, शान्ती और सौभा के आएगा, तो आप उन्हें आप परिशान हैं, तो आप अपनी परिशानियों को दोर करने के लिए गुरु रजनी श्रिशी जी द्वारा, मंत्र सित एवं प्रान पतिष्ठित, जैम रिंग्स, रतनों की अंगुठियां, ब्रेसलेट या लॉकेट अवश्य पहने, संपर्ख करने के लिए आप स्क्री www.shanidev.us पर डिसकस कर सकते हैं कर सकते हैं